हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ कल्पना सोनी और Kalpana's Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे holi special thandai। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पैन में हम डाल देंगे थोड़े से बादाम, काजू डाल देंगे, पिस्ता डाल देंगे और थोड़े से वाटरमेलन सीड्स डाल देंगे और सौंफ डाल देंगे। ठंडाई के लिए ये बहुत ही ज़रूरी है। थोड़ी सी दालचीनी, थोड़ी सी इलायची, काली मिर्च, लौंग दो तीन और थोड़ी सी खसखस और जायफल पाउडर। इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। और केसर, केसर ना हो तो आप फूड कलर भी डाल सकते हो। अब इसको हम दो मिनट तक हिलाएंगे। इसमें डाल देंगे सूखी हुई गुलाब की पत्ती। इसको दो मिनट तक ही हमको रोस्ट करना है। फ्रेंड्स, इसे रोस्ट करना बहुत ही ज़रूरी है ताकि इसका जो अंदर का कच्चापन है वो पूरी तरह से निकल जाए। देखिए, इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इसके जो अंदर इलायची है उसका छिलका निकाल देंगे। देखिए, आप इससे बहुत ही अच्छी thandai पाउडर तैयार कर सकते हो। अब हम इसको मिक्सर में पीस लेंगे। देखिए, ये हो गई हमारी thandai पाउडर रेडी। इसे ज़्यादा नहीं पीसना है। अब हम इसको निकाल देंगे। फ्रेंड्स, आप thandai पाउडर से केक भी बना सकते हो, कुल्फ़ी भी बना सकते हो। अब हम बनाएंगे इससे मिल्क ड्रिंक। चलिए मिल्क ड्रिंक बनाना स्टार्ट करते हैं। मिल्क ड्रिंक के लिए हमें चाहिए एक गिलास दूध, दो चम्मच चीनी, चीनी स्वाद के अनुसार, और एक चम्मच thandai पाउडर। अब हम इसको मिक्सर में पीस लेंगे। देखिए, ये हो गया हमारा मिल्क ड्रिंक रेडी। देखिए, बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है, इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आ रहा है। आप इसी thandai पाउडर से बच्चों को मिल्क ड्रिंक बना के दें, ये बहुत ही टेस्टी होता है, हेल्दी होता है। अब हम बनाएंगे thandai lassi। लस्सी के लिए हमें चाहिए थोड़ा सा दही, दो चम्मच चीनी, चीनी स्वाद के अनुसार, और एक चम्मच thandai पाउडर। इससे लस्सी में बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। अब हम इसमें थोड़ा साइज डाल देंगे और पीस लेंगे। देखिए, हमारी लस्सी बनके रेडी हो चुकी है। देखिए, बहुत ही खूबसूरत दिख रही है। अब हम इसमें डाल देंगे लस्सी खस सिरप। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब गार्निशिंग के लिए हम डाल देंगे थोड़ी सी thandai पाउडर। देखिए, लस्सी बनके रेडी हो चुकी है। फ्रेंड्स, यहाँ मैंने thandai पाउडर से thandai lassi बनाई है और thandai मिल्क ड्रिंक बनाया है। आप इस thandai पाउडर को फ्रिज में एक महीने तक स्टोर कर सकते हो। तो तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी thandai की रेसिपी। आपको कैसे लगी है मुझे comment section में बताइए और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल Kalpana's Kitchen को subscribe कीजिए और बेल आइकन दबा दे ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहे। Wish you happy Holi.